वाँ वाँ क्या स्टेट्मेंट है कि अवाम की कौम की जाने जाएं तो वह हमारा कसूर है और आप लोग अपनी जाने महफूस करने के लिए रातो राज भरेवे कंटेनर जो है वह लग जाते हैं तो जब पता था पांच जनवरी को कि एक्स्ट्रीम वेदर होने वाला है तो अवाम तो एक्साइट्मेंट में जाएगी ना तो आप लोगा काम बनता था कि आप लोग कंटेनर लगवा के उस सड़कें बंद करते लेकिन नहीं एक लाग पचास जार गाड़ियां जानी थी तो उसका टोल टेक्स भी तो लगना था एक अरब रुपए से भी जादा तो और अभी भी बिचारे माइगाड 25 से जादा की डेथ हो गई है उसके बाद कितने स्ट्रेंडेड हैं और अभी भी बिचारे जो है वो मुश्किल में ठिटर के गाड़ी का हीटर ना जलाते तो क्या करते अब जी एक और कार्बन मोनोकसाइड की निकल आई है थे अब चीज साउच भी आगी है मदद हो रही है लेकिन मेरे सवाल ये है कि जब मौसम का पता था आपको दस दिन पहले के हैवी स्नों फॉल है दो मिनिट लगते हैं कि आप लोग जो है कंटेनर लगा के रोड़ बंद कर देते हैं शेरों की तो पता था ना कि होने वाला है ये लोग जा प्लाजा के पैसे जो बने हैं वो फिर कैसे बनते हैं पुलीस इसलिए चुप गल्ले में डाले जारे थे वो टोल प्लाजा वाले तो आप उनको ब्लेम कर रहे हैं यार खुदा के खौफ करें इतने को बेवकूफ हम लोग नहीं है कि क्या समझे नहीं ना स्ट्राटीजी न तो प्लीज अगर मारा मैसिज गवर्मिट तक गयता है इसलिए करो यार भाई इसी ही तरीके से मैसिज यहाता है इदिल कुई है बेजें कोई फोज बहएं कोई इधर हलब के लिए एक बेजें 16 लोग मर गएं ये चार लोग गाड़ी के अंदर मर गएं प्लीज हलब के लि कर दो कर दो कर दो